नमस्ति मित्रों, आज हम गुरु गीता के भारे में जानेंगे स्लोक नंबर 119 जप हीना सनम कुर्वाना, हीन करम फल प्रदम, गुरु गीतां प्रयाने वा, संग्रा मेर पूसं कटे जपन जया अपनोती मरने मुक्ति दाईका, सर्वकर्मानी सिध्यानते गुरु पुत्रयन संसया गुरु मंत्रों मुखोय अस्या, दच्या सिध्यानती नान्या दच्छिन आया सर्वकर्मानी सिध्यानती गुरु पुत्रके भवमूल विनाशाय हा चतुष चाष्ट पश्यांतनी विर्ते गुरुगीत अभ्यासिह इस्नानं तत्वग्या कुरूती सदा सर्वसुद्धी पवित्रो अचो सभाव वाधत्र तिष्ठंती तत्र देवागना सर्वे छेत्र पीठे चनंतिचा आसनस्थाय सायान वागच्छंतितिष्ठंती अपुईवा अस्वरूडः गजारूडः सुसप्ता जागरितो अपिवा सुची भूता ज्यानत्व अंतो गुरुगीताम जपयंतिए तेशामतर्षन इसपरसयात पुनर्जन्मान विद्यते अर्थ सुनेंगे दूसरों के नहीं दिक्षा के कारण सिस्थ के सर्वकार सिद्ध हो जाते हैं ठत्वक्य पुरुष संसार रूपी विद्च की जड़ नश्ट करने के लिए और आठो प्रहारों के बंधनों संसय दया भय संकोच निद्रा निंदा प्रतिष्ठा कुल अविमान और संपती की निवृत्ती करने के लिए गुरुगीता रूपी गंगा में सदाइसनान करत स्वभाव से ही सर्वता सुद्ध और पवित्र ऐसे वे महापुरुष जहां रहते हैं उस तिर्थ में सब देवता विचरन करते हैं ती शाम आसन पर बैठे हुए या लेटे हुए खड़े रहते हुए या चलते हुए हाथी या घोड़े पर सवार हुए जागरित पर से पुनर्जनम नहीं होता स्लोग पढ़ेंगे 136 स्लोग कूशा दुर्वाशने देवी आसेन सुब कंबली उप विश्याह ततो देवी जपेदे कांगरासन सह सुपलं सर्वत्र वे प्रोक्ताम वश्ये रक्त सानम प्रिये पद्मासने जपे नित्यम सान्ती वश्या करंपराम वस्त्रासेन चदरिद्रयम पाशेन रोग संभवाह मीदिन्याम दुखवापनोती काष्टे भवती निश्वलम कृष्ण जीने ज्ञान सिद्धो मोक्ष स्री व्याग्र चर्मनी उशाषने ज्ञान सिद्धे सर्वसिद्धस्तु कंबले अग्नियाम करमानं चेव वायवयं सत्रु नाशनं नेत्रित्याम दशनं चेव इश्यान्यं ज्ञानमी वचा उद्मुखं मुखः सान्ती जाप्ये वश्ये पूर्व मुखः इस्थिताह अर तु सुनेंगे हे देवी कुष और दुर्वा के आसन पर सफेद कंबल बिछा कर उसके उपर बैठ कर एक आग्रमन से इस गुरु गिता का जब करना चीए समान्यता सफेद आसन उचित है परन्तु वंसी करण में लाल आशन अवस्तक है हे प्रिय सान्ती की प्राप्ती के लिए वंसी करण में नित्य पदमासन में बैठ कर जब करना चाहिए कपड़े के आसन पर बैठ कर जब करने से दर्दता आता है पत्थर के आसन पर रोग भूमी पर बैठ कर जब करने से दुख आता है और लकड़ी के आसन पर किये वे जब निस्वल होते हैं काले मेक चर्म और दरभाशन पर बैठ कर जब करने से ज्ञान सिद्धी होती है व्याग्र चर्म और जब से मुप्णी प्राप्थ होती है परंतु कंबल के आसन से सर्वसिद्धी प्राप्थ होती है अग्री कोन की तरफ मुख करके जब पाट करने से आकर्शन वाइवे कौन की तरफ सत्रों का नास, नेत्रित्य कौन की तरफ दर्सन और इशान कौन की तरफ ग्यान की प्राप्ति होती है, उत्तर दिशा की और मुख करके पाट करने से सांती, पूर्व दिसा की ओर वनसी करन और दच्छिन दिसा की ओर मरन सिद्ध होता है तथा पश्चिन दिसा की ओर मुख करके जब पाठ करने से धन की प्राप्ती होती है इती श्री इसकन दोक्तर खंडे उमा महेश्वर समवादे गुरु गीतायाम द्वितिय अध्धाया तो यह दूसरा अध्धाय समाक सुवाद कल से हम तिर्तिय अध्धाय के बारे में जानेंगे